पिछले दो-तीन दिनों से जिस तरह की चेर्चाएं चल रही हैं उसको ले करके बिहार में चेर्चाओं का बजार गर्म है कहा ये जा रहा था कि नितिश कुमार के नितित में जो प्रतिनिधी मंडल गया था प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी से मिलने के लिए उसके बाद माहौल जो है दोनों तरफ से टाइट हो गया है इस माहौल में कहीं न कहीं आपको एक चीज नजर आई होगी कि भारतिय जनता पार्टी एग्रेसिव हो गई है हलाकि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने अब तक कोई भी ऐसी बात नहीं कहीं है जिसे ये लगे कि जातिय जनगन्ना से उनका मन उचट गया है या फिर जातिय जनगन्ना नहीं करवाने वाले है सकारात्मक होकर के मुख्य मंतरी नितिश कुमार ने इन बातों को रखा था लेकिन अचानक से अब इन बातों पर कई तरह की चर्चाएं छिड़ गई है आपको बता दें कि जनक राम जो की उस प्रतिनिजी मंडल के हिस्सा थे उन्होंने तब भी जब बातचीत के बाद सभी बाहर निकले थे और मीडिया के साथ बातचीत हो रही थी तब भी वो गायव हो गए थे उसके बाद से भारते जनदापार्टी के तरफ से लगतार आपने देखा हुए कई तरह के बयान आए कईनेताओं ने जातिये जनगना को गैर जरूरी बताया अब जनक राम इस बात को लेकर जिस तरह की बाते कर रहे है uzसे साफ लग रहा है कि कहीं न कहीं जो मुहीम थी नितीश कुमार और तेजस्वी यादो की जिसको ले करके तेजस्वी यादो को आगे बढ़ाते हुए मुख्यमंतर नितीश कुमार ने कहा था कि तेजस्वी की ये मुहीम है जिसके पीछे साथ साथ हम चल रहे हैं और जातिये जनगर्णा बिहार जैसे राजियों और देश के लिए बहुत जरूरी है हमने जब कल जक्ता नंसिंग से भी बात किया तो उन्होंने साफ तोर पर यह पताया था कि जातिय जनगर्णा इसलिए जरूरी है कि हमें सही डाटा पता चल जाएगा कि किस जाती में कितने संक्या के लोगें जो गरीब है और किस अस्तर पर उनका जीवन بसर हो रहा है इंसारी बातों को लेकर के अप जनगराम के बयान से साफ नजरा रहा है कि कहीं न कहीं भारतिये जनठा पार्टी के मन में किसी ना किसी तरह का संसे जरूर है उन्हेंने साफ तोर पे कहा है कि अंतिम निर्णे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का होगा अब देखने वाली बात यह है कि इन सारी बातों के बीच में जो समस्याएं हैं और जो बाते चल रही है वो कितना ज्यादा सटिक होती है और इसका असर होता है देखते रहे है भार नारायन जी का लोहिया जी का प्रंपुज्य बावाशार्फ डाक्टर वी आरंबेकर जी का तमाम महापूर्शों को नाम ले ले करके गरीव गुरुवा की बातों करके दिन दुख्यों की बातों करके सक्ता में वो आते हैं और सक्ता में आने के बाद से उनकी जाती भूल वो अपने परिवार में फश जाते हैं, अपने परिवार और बेटा बेटे माई भतिजार नाना मामा के चक्कर में पढ़ जाते हैं, यह देश में और परदेश में विकास की एक गती मिली है, देश के सची प्रदान मंतरी नरंद्र मौधी जी की नेतुत में जाती गौन हो ग या उसी राष्टे पर बिहार के समस्य जनता ने बिहार का मुक्वंतरी चुन करके भेजा कुछ लोगों को लगता है कि जातिय के सामने जब विकास नरंद्र मोदीजी ने लकिर बड़ाखी दिया है तो जातिय गड़ी तो उनकी ठीकी पढ़ रही है उनके आड़ में बोट उनके नजर आ रही है तो अपने वोट के जाल में फिर ये देश और परदेश के गरीब जनता को गुमराह करके वोट अपने पक्ष में लाने के लिए एक जाती है आकड़ा को फिर उन्हों में एक चाल चला है मेरा मानना है कि जब विहार परदेश में और सधन के अंदर से ज करते हैं राज और कंद्रिये नितुत को कि मैं एकन सुचित जाती चमारवर्ग में जन्म लेने के बाद भारती जनता पाटी ने इतनी बड़ी देश तो दिये इतनी बड़ी जिम्वारी दिया और परदान मंतरी के मिलने के बाद से मुझे आसा लगी है जगी है कि बिहार क देश के समस्त समाज के लोगों को